तो फ्रेंड्स आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूं और बताने जा रहा हूं नाइकी के मेरे नए शूज तो चलिए इसके अन्बॉक्सिंग करते हैं और रिव्यू देखते हैं सबसे पहले मैं आपको मोडल नंबर प्राइस किता है ये सब बता देता हूं वैसे ये ऑथरा स्टोर से लिए हूए है ये शूज तो आप पूरी इंडिया में नाइकी के अथराइस्ट स्टोर है इसलिए आप इनको कहीं भी ले सकते हैं आपको मोडल मिल जाएगा इसलिए मोडल है नाइक नाइकी एयर जूम पिजासर थर्टी फाइफ इसका साइज है 11 ये इसका कलर ह है बार्ली ग्रे और ये हॉट पंच ये दूसरी लैंग्वज में है ये इसका बार कोड है अगर आपको सेम शूज खरीदना हो इसका नंबर है और ये इसका यूके सेंटीमेटर ऐसे साइस दिये गए है आप नाइकी डॉट कॉम से भी खरीद सकते हैं चलिए इसको खोलते हैं इसकी प्राइज रसे पड़ी है इसके प्राइज नहीं लिखी गई है तो मैं आपको खोल करी बता देता हूं इसके नीचे इसकी प्राइज लिखी गई है तो इसके प्राइज बताता हूं मैं आपको लाइट बन करनी पड़ेगी यह है नाइकी इंडिया प्राइवेट लिमिटेड ग्राउंड और फर्स्ट फ्लोर ओलंपिया बिल्दिंग नंबर 66 सब्लिक वन बैग माने टैक पार्क शीवी रमन नगर बैंगलोर यह इसका प घ्रिस एं इंपोर्टर है जिसने इंपोर्ट किया है कहां से इंपोर्ट हुआ है को मनेम फुट्वियर बन्थ एंड यह ओफ इंपोर्ट में 2018 अनुफेक्चर भाइं इंडोनेशिया में मैंफेक्चर डाय यह इसका अड्रेस है साइज 29 संटीमेटर मेंस जैंडर में मैंस से टू एन टू यूनिट है वन पेयर यानि इनका प्राइज है दस हजार नो सो पिचानवे यानि ग्यारह हजार उपर यह बॉक्स 90 परसेंट रिसाइकल मैटीरियल से बना है यह बॉक्स मेडइन विठनाम है विठनाम में बना हुre ही यह नाइक एयर सीरीज है और ये ऋडिया अज्टर में सोज से नाइक साट राइकव्क यह जबॉट नाइकी स्वूश एंड जस्ट डूइट नेम्स और डिजाइन्स और टेड मार्क आफ नाइकी इंक्लूजिव एंड इट्स एफिलियेट्स चलिए इसके अन्मक्सिंग करते हैं यह देखिये यह शूज है इसमें यह पिंग कलर काप को नाइकी का साइन मिल जाता है और यह ग्रीन कलर का आपको वह शूज मिल जाता है सी ग्रीन कलर का इसमें जो थर्टी फाइफ नंबर लिखा हुआ है दोनों जो तो के साइड से और वाक़ी बोड़ा पैनने में कमफर्टेबल है और यह रंइंग शूज है यह देखिए रंइंग के लिए काम में आते हैं आप इनको ओर्ट्यूजज मेले सकते है नाइकी जूम पिजासस 35 ये नाइकी जूम है ये देखिए ये इनका सॉल है अच्छा सॉल है और बड़े ही कमफर्टेबल जूते हैं ये 11,000 रुपे के जूते हैं लेकिन अभी एक ओफर चल रहा है जिसमें कि आपको 1000 रुपीज ओफ मिलता है 60 दिन के लिए 60 डेज के लिए 2 मंच के लिए अगर आप कोई भी 2 मंच में आप अगर शोपिंग करते हैं शूस की आपको 1000 रुपीज ओफ मिलते हैं देखिए शूस हैं बड़े कमफर्टेबल हैं भागने में भी दिक्कत नहीं होती चाप किते भी देर इनको पहने रखो तो भी कोई प्रोब्रिम ही फोती है। समयल भी नहीं आती ब्लबुल अच्छा फोप लगा रजा हुए है जो एब्जूब कर लेता है स्वेट को अं बिलको सॉफ्ट सोल है बिलको भी पता नहीं चलता और बिलको भी टाईट नहीं है पैर के साथ से यह एड़डस्ट हो जाते लेस भी आपको बार बार नहीं बाढ़नी पड़ती पूरू सुज होते हैं उन पको बार बार लेस बाढ़नी पड़ती है इसमें एक बार सेट हो जाते हैं तो फिर जल्ले से आप सकते हैं डूरेबल शोज़ हे दो तीन साल कित्ते BY साल चलाना चाहे चला सकते हैं वशेबल हैं वशेबल हैं बिल्कु एंडवोश कीजिये अराम से तूट बृश या जो सोफ़ है उससे आप इसको साफ कर सकते हैं वैसे इतने चल्दी गंदे भी नहीं होते और पता भी नहीं चलता हलका सा सर्फ लगा कि आप इसको साफ कर सकते हैं बड़े यह अच्छे शूज है इधर से भी अच्छा डिजाइन है अगर नीचे से देखना चाहें तो अच्छी ग्रिप बनती है इधर नीचे से सोल मोटा सोल है और यह यह भी बड़ा सुन्दर डिजाइन लगता है जो पिंक कलर का नाइकी का साइन दिया गया है और यह जो त्रेंड से इधर यान है यह बड़े अच्छे लगते हैं लेसे ब्लैक का अच्छा कॉंबिनेशन है थर्टी फाइव गोल शेप नहीं है एक तरह से उबरी हुई शेप है यह देखिए मैं दिखाता हूँ आपको ऐसी शेप है यह देखिए साइड से ऐसे लगते हैं यह देखिए बड़ी अच्छे शूज है आप खरीड़ना चाहें तो खरीज सकते हैं दस अजार के बजट में डिजाइन भी अच्छा है काफे च्छे शूज है जूरेबल है बहुत कंफर्टेबल है कोई भी दिकत नहीं है फैशनेबल है ट्रेंडी है बिल्कुल नए है और यह देखिए इसमें अंदर का फॉम अलग का लगा है सी डार्क सी ग्रीन है और बिल्कुल पता दुए नहीं चलता कि आप कित्रे भी ज देखाता हूं आपको यह देखिए यूएस 11 साइज है यूके का 10 यूरो का 45 सेंटीमिल 29 इसका बार कोड़ है मेड इंडोनेशिया इंडोनेशिया में बना हुआ है यह देखिए इसमें एयर पासिंग टेकनोलोजी है इसमें आपको पैरों में पसीने भी नहीं आते और यह होती है जिसे की पैरों में गर्मिन लगती यह देखिए यह फ्लैस से आपको कॉम्बिनेशन पता चल रहा होगा ऐसा कॉम्बिनेशन है थ्रेड्स का बड़ी अच्छे शूज है यह देखिए लैसे में भी यह डिजाइन से पहले आपको पता नहीं चल रहा होंगे फ्ल बनता है वाइट कलर से ब्रेंस ओले बिल्कुल यह नीचे से देखे ग्रिप इसकी वाइट और ब्लैक कलर का अच्छा कॉम्मिनेशन है ग्रिप का भी और बड़ी अच्छी कि ग्रिप बनती है आगे से भी अच्छा डिजाइन है और डिवरेबल शूज है पीछे से यह ऐसा डिजाइन है बोट शेप डिजाइन है पीचे से टेंडी शूज है वेरी फैशनेवल कि दस अजार की रेंज में अच्छे शूज है कि देखिए यह दिखिए डार्क सी ग्रीन कलर का रनिंग का यह लिखा हुए इदर साथ में आईगी का डिजाइन भी है दो दोस्तों अगर आपको में वीडियो पसंद आए तो मारे जानल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए ठैंक यू फॉर वाचिंग